बिहार में इन दिनों गर्मीनी लोगों का हाल बेहाल कर रखा है वो कहते हैं न मई का आन पहुचा है महीना बहा चोटी से यणी तक पसीना ये बात इस वक्त बिहार में बिलकुल सत साबित हो रही है हालकि बीच बीच में बिन मौसम पर साथ जरूर हो रही है लेकिन उसके बाद भी जो धूप निकल रही है वो जला देने वाली होती है बिहार से सामने आई इन तस्वीरों में साफ देखा जा सकता है कि गर्मी से बिहाल लोग किस तरह नारियल पानी पीकर या नीरा पीकर गर्मी से बचने की कोशिश कर रहे है स्थानी निवासियों का क्या कहना है सुनिये ये तो नीरा है इतना फाइदे मंद है नीरा नीरा तो जैसा बताया गया है कि हम लोग तो अतना थीने है लेकिन बताया गया है कि बहुत स्वास्त के लिए बहुत फाइदे मंद है नीरा इसमें विटामिन बहुत तरह का मिल जाता और गर्मी के लिए तो खास करके बहुत ज़्यादा बताएगा आपको कुछ अपूछ था है हमको फाइदा दिखता है पेट भी से बहुत अच्छा साप रहता है और हम लगभग सब्धा में लगभग तीन दिन-चार दिन जरूर प किते हैं बहुत जादा बहुत जादा कर मतलब चलने लाइक नहीं रहता है इसमें लो बेरा है पुलसी पता है तो नहीं होता तो पहले जो प्रक्रिक्ति का जो जैसे पेंड हुआ कट रहा है इस अब का असर पढ़ रहा है कि काफी ज्यादा इस पर तो गर्म क्यूंट काफी और बहुत जादा काफिर है को स्वास्थ क्राब हो रहा है कि इसका को स्थम में हो अ कि नहीं है और वहो जादा पड़ रही है दुकांदार जीदिंद्र कुमार बताते हैं कि दिन भर में नीडा पीने वालों की संख्याद 400 से 500 के करीब है नीडा का भी बिजनस यहां 40 से 50 के मिश में लीटर है और समझे कि करीब करीब 400 से 500 केस्टमर डिली नीडा का यहां सेल है गर्भी में यह बहुत फायदे मन है यह कि यह कुदरती और नेशनल जूस है इसमें कोई अगर इसमें हम लोग एक किये हैं कि इसको सफाई का विशेज ध्यान हम लोग रखे हैं सफाई का विशेज ध्यान प्रखने से एक सुन्दर नेकुदरती जूस बन गया है और यह डाइभर्ड नहों जाए इसलिए टंपरेचर मेंटेन करना है इसको करना हम लोग रखे हैं